हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं PW upsc wallah hindi channel पे। यहां पर दो बजे, जैसे कि मैं हर बार बोलता हूं कि सिलसिला यहां पर एक आप कह सकते हैं सीरीज बन चुकी है कि दो बजे मैं आपके सामने आऊंगा और यहां पर हम लोग मैपिंग को करेंगे। तो सबसे पहली चीज जो हमेशा मैं बोलता हूं कि लिंक को आप क्या करिए, लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हम लोग करने वाले हैं। आज बहुत ही ज्यादा नई नई चीजें सीखने वाले हैं। lakes के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट lakes के बारे में जानने वाले हैं। ठीक है, तो आज हम लोग जो बात करेंगे, आज जो हम लोग बात करेंगे वो बात किसके बारे में करेंगे, वो हम लोग बात करेंगे झीलों के बारे में। ठीक है, झीलों के बारे में बात करेंगे हम लोग, राइट। तो यहां पर एक्सपोजर सही कर दीजिए। ठीक है, तो यहां पर हम लोग बात करेंगे झीलों के बारे में। तो हेडिंग डाल लीजिए, आज हम लोग क्या करने वाले हैं, भारत की झीलें करने वाले हैं हम लोग। ठीक है, भारत की झीलें। आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे क्या, भारत की झीलों के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, अब यहां पर आप देखिए, यहां पर आप देखिए कि झील किस तरीके से करें। कई तरीके से झीलें करी जा सकती हैं। कुछ प्रमुख मैं झील ले, ले लूं और वहां से प्रारंभ कर दूं, या हम लोग इसको थोड़ा सिस्टमैटिक कर सकते हैं। सिस्टमैटिक ऐसे कर सकते हैं कि हम लोग जो राज्य हैं जहां पर आपको झील बहुत ज्यादा मिलती हैं, है ना, जिन राज्यों में झील बहुत ज्यादा मिलती हैं या जिन झीलों के बारे में प्रश्न आता है उसको हम लोग राज्य के क्रम में करें चीजों को, है ना। तो आज हम लोग जो बात करने वाले हैं, आज हम लोग का टॉपिक जो रहने वाला है वो भारत की झीलें रहेगा, ये हम लोग करने वाले हैं। और हम लोग इसको जो करेंगे, ये हम लोग करेंगे आपका state wise, union territory wise. तो सबसे पहले आप हेडिंग डाल लीजिए, सबसे पहले आप हेडिंग डाल लीजिए यहां पे लद्दाख की झील। ठीक है, यहां पर आप हेडिंग डाल लीजिए लद्दाख की झीलें। सबसे पहले आज हम लोग जो बात करने वाले हैं ये लद्दाख की झीलों के बारे में बात करें। ये जो झील है, लद्दाख की जो झील है, ये ज्यादातर आपकी जो झील है वो हिमानीकृत है, ज्यादातर हिमानी द्वारा निर्मित झील है यहां पर लद्दाख में आपको मिल रही है। ठीक है, अब ये लद्दाख में जो सबसे पहली हम लोग झील करेंगे, सबसे पहली झील करेंगे, उस झील का नाम है, उस झील का नाम है सतपारा।
सतपारा झील, ठीक है। लद्दाख की जो झील हम लोग सबसे पहले करेंगे वो झील है आपकी क्या, सतपारा झील है। ये सतपारा झील जो है याद रखिएगा कि स्कर्दू घाटी, स्कर्दू घाटी में स्थित है। ये कहां पर स्थित है? तो स्कर्दू घाटी में स्थित है, ठीक है। और ये याद रखिएगा कि स्कर्दू में, स्कर्दू जो आपका टाउन है, जो स्कर्दू जगह है, वहां पर पानी की पूर्ति यही सतपारा झील करती है, है ना। ये एक्चुअली आप अगर देखेंगे मैप में तो ये मैप में आपको कहां दिख रहा है, तो यहां पर आप देख रहे हैं, तो यहां पर आपका क्या है, सतपारा लेक है। यहां पर हम लोग जो देख रहे हैं ये हमारी सतपारा झील है मैप में इस प्रकार से यहां पर, है ना। ये पोर्शन जो है अभी भारत के पास नहीं है, लेकिन ये याद रखिएगा भारत की ही झील है जो कि स्कर्दू घाटी में स्थित है लद्दाख के। क्लियर है बात यहां पर? लद्दाख की ये पहली पहली झील है जो हम लोग करने वाले हैं। तो यहां पर जितनी भी, जितने भी आप लोग यहां पर बैठे हुए हैं छात्र, ठीक है, सबका काम क्या है, सबका काम यह है कि लिंक को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, लिंक को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, ठीक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं दूसरी, यहां पर एक और झील है, एक और झील है, और इस झील का नाम क्या है, इस झील का नाम है सॉल्ट, सॉल्ट झील, ठीक है, सॉल्ट लेक भी कह सकते हैं आप। इस झील का नाम है सॉल्ट लेक, ठीक है। ये सॉल्ट लेक जो है, ये सॉल्ट लेक, ये सॉल्ट लेक भी लद्दाख प्लेटू पे है। ये सॉल्ट लेक भी जो है ये लद्दाख के पठार पर स्थित है, ठीक है। और यहां पर एक जगह है, जगह है जिसको आप बोलते हैं तियन हनशुई, ठीक है। खैर ये जगह याद करने की जरूरत नहीं है, छोड़िए, आप लोग इसको जो है आसान करके रखिए। लद्दाख का पठार याद कर लीजिए और इसकी पोजीशनिंग याद कर लीजिए, इसकी पोजीशनिंग है ना। यहां पर आप सॉल्ट लेक को अगर देखोगे तो सॉल्ट लेक आपको ये छोटा सा जो जगह देख रहे हो यहां पर, है ना, ये क्या है, ये आपका है सॉल्ट लेक, यहां पर है सॉल्ट लेक, ठीक है। तो ये जो जगह देख रहे हैं आप, यहां पर सॉल्ट लेक आपको मिलेगी, ठीक है। ये भी लद्दाख की झील है। अब लद्दाख में और अगर हम लोग झील के बारे में बात करें तो आपकी एक और झील आती है, एक और झील है जिसको बोलते हैं सोकर, है ना। ये एक और झील है आपकी सोकर लेक, सोकर लेक या सोकर झील, ठीक है। अब ये जो सोकर झील है ये काफी हाइट में है और ये जो झील है ये बहुत ही व्हाइटिश है, ठीक है। ये क्या है, ये बहुत ही ज्यादा सफेद, सफेद रंग की है। ये सफेद रंग की है क्योंकि यहां पर नमक, जिसको आप बोलते हैं सॉल्ट, सॉल्ट का डिपोजिशन बहुत ज्यादा हुआ है, ठीक है। यहां पर याद रखिएगा किसका डिपोजिशन बहुत ज्यादा हुआ है, सॉल्ट का डिपोजिशन बहुत ज्यादा हुआ है। तो ये सोकर झील कहां पर है, तो आप देखिए यहां पे, हम यहां पर देख सकते हैं ये वाला जो एरिया है ये है हमारा क्या, सोकर झील, सोकर झील। और ये सोकर झील जो है याद रखिएगा, सोमुरीरी जो हमारी बहुत प्रसिद्ध झील है उसके पास ही है, है ना। यहां पर आप देखते हैं तो यहीं पर इसके बगल में आपका, मैं नीले से हाईलाइट कर दे रहा हूं इसको, यहां पर है हमारा कौन सा, यहां पर हमारा है सोमुरीरी, सोमुरीरी, ठीक है। ये भी लद्दाख की बहुत प्रसिद्ध झील है, है ना। लेकिन यहां पर ये याद रखिएगा सफेद रंग क्यों है, तो सफेद रंग ये याद रखिएगा इसलिए है क्योंकि यहां पर नमक, नमक का निक्षेप अधिक है, नमक का निक्षेप अधिक है। इसका मतलब ये जो झील आप देख रहे हैं ये कैसी झील हो गई, ये आपकी लवणीय झील है, खारी झील कह सकते हो, ठीक है। यहां पर आपका लवण प्राप्त होगा, नमक प्राप्त होगा, तो ये लवणीय झील है। क्लियर है बात यहां तक आपके, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है सोकर के बारे में, ठीक। सोकर जो है, सोकर के बाद हमारी दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट, सोकर के बाद हमारी दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो है सोमुरीरी। अब देखिए सतपारा हमने कर लिया, सॉल्ट झील कर लिया, सोकर कर लिया। अब सोकर के बाद लद्दाख में अगर हम लोग बात करेंगे, ठीक है, तो लद्दाख में याद रखिएगा एक और आपकी झील यहां पर हम लोग बात करेंगे और उस झील का नाम है फोर्थ नंबर पे, ठीक है। उस झील को हम बोलते हैं सोमुरीरी, ठीक है। ये झील का नाम क्या है, सोमोरीरी, ठीक। ये सोमुरीरी झील जो है ये बड़ी ही प्रसिद्ध झील है, ये बड़ी ही प्रसिद्ध झील है। और ये याद रखिएगा रामसार, रामसार आर्द्र भूमि के अंतर्गत आती है। ये रामसार आर्द्र भूमि में ये लिस्टेड है, रामसार आर्द्र भूमि के तहत है, ठीक है। ये लद्दाख में है और रामसार आर्द्र भूमि आप जानते हैं, रामसार साइट्स आपने पढ़ी होंगी, ये वो साइट्स होती हैं कि जो कि इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की हैं आप, है ना, अंतरराष्ट्रीय महत्व की ये झील मानी जाती है, क्योंकि इन झीलों में, इन झीलों में बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता जो है वो अधिक होती है। यहां पर बहुत सारी पक्षियां रहती हैं, है ना, यहां पर बहुत सारी पक्षियां रहती हैं, यहां पर बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं, इसलिए, इसलिए इनको क्या घोषित कर दिया जाता है, ऐसी झीलों को घोषित कर दिया जाता है रामसार आर्द्र भूमि, है ना। हर साल, हर साल जो है आर्द्र भूमि आपकी बढ़ रही है, भारत में उसकी संख्या बढ़ रही है। हम लोग एक दिन पूरा कंप्लीट रामसार वेटलैंड्स जो हैं हमारे, रामसार की आर्द्र भूमि जो है उनको हम लोग करने वाले हैं। ये सोमोरीरी जो है आपकी झील, सोमोरीरी झील, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ये भी कहां पर है, ये यहां पर है, जैसे मैंने आपको बताया हाईलाइट करके, ये भी लद्दाख पे पड़ती है। ये भी कहां पड़ रही है, ये भी लद्दाख के रीजन पे पड़ती है, ठीक है। फिर यहां पर हम लोग सोमोरीरी के साथ साथ एक और झील के बारे में अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो यहां पर आती है बहुत प्रसिद्ध कौन सी आपकी पैंगोंग सोलेक, पैंगोंग सो लेक या झील, पैंगोंग सो झील, ठीक है। ये जो आपकी झील है, ये जो झील है, राइट, जिसको हम लोग बोलते हैं पोंगोंग लेक, राइट, ये भी, ये भी आपका लद्दाख में है, लेकिन ये याद रखिएगा कि इसमें 40% भारत के पास ये है और 60% इसका जो अधिकार है वो किसके पास है, चीन के पास है, चीन के पास है ना। अब बड़ी फेमस लेक है ये, बड़ी फेमस लेक है, लोग यहाँ घूमने भी जाते हैं, टूरिज्म भी है, लेकिन इसके लिए आपको जो है एक स्पेशल परमिशन चाहिए होती है, एक आपको विशेष यहाँ पर जो है अनुमति चाहिए होती है, तभी आप जा सकते हैं इसको घूमने, ठीक है। इसको आप घूमने नहीं जा सकते हैं क्योंकि ये चाइना और इंडिया के बॉर्डर पर है, इसलिए सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर बोटिंग वोटिंग भी नहीं होती है, है ना। यहाँ पर आप कह सकते हैं यहाँ पर नौका यान आपको नजर नहीं आएँगे, यहाँ पर बोटिंग आपको नजर नहीं आएगी। क्लियर है बात, ठीक है। अच्छा, हेलो किटी, आर्द्र भूमि का मतलब होता है वेटलैंड, आर्द्र भूमि का मतलब होता है वेटलैंड, ठीक है। तो इसको आप लिख लीजिएगा रामसार वेटलैंड। आर्द्र भूमि का मतलब होता है वेटलैंड, एंड वेटलैंड मतलब वो एरिया होता है जिसमें, जिसमें पानी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जहाँ अमाउंट ऑफ वाटर जो होता है वो बहुत ज्यादा होता है, उसको हम बोलते हैं वेटलैंड। तो ये आपके पाँच जो हैं, ये पाँच यहाँ पर आप देखेंगे तो पैंगोंग सो जो है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। ये पैंगोंग सो है, ये क्या है, पैंगोंग सो लेक है ये, ठीक है। यहाँ पर पैंगोंग सो लेक मिल जाएगा। मतलब अगर आपसे बात करें कोई नॉर्थ से साउथ के बारे में, नॉर्थ से साउथ के बारे में अरेंज करने को बोले तो आपको इस तरीके से दिखेगा, यहाँ पर इस तरीके से नॉर्थ से साउथ में देख लो, यहाँ पर मिलेगा सतपाड़ा सबसे पहले, ठीक है, यहाँ पे सतपाड़ा लेक मिलेगा। सतपाड़ा के बाद थोड़ा सा इधर आप जाएँगे तो आपको मिलेगा, अ, सॉल्ट लेक, यहाँ पर सॉल्ट लेक मिलेगा। इसके थोड़ा सा नीचे आ जाओगे, थोड़ा सा नीचे आ जाओगे तो क्या मिलेगा, पैंगोंग, पैंगोंग सो मिलेगा, ठीक है। उसके नीचे आ जाओगे तो तुम्हें मिलेगा सोकर, राइट, और इसके नीचे थोड़ा सा आ जाओगे तो मिलेगा सो मोरीरी। ये इसका नॉर्थ से साउथ की तरफ क्या है, आप डायरेक्शन समझ सकते हो। सबसे पहले सतपारा, फिर सॉल्ट लेक, फिर पैंगोंग सो, फिर सोकर और फिर सोमोरीरी। तो इस तरीके से आप जो है सीक्वेंस भी याद करते चलें, इस तरीके से आप जो है सीक्वेंस भी याद करते चलें, ठीक है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हमने ये क्या कर लिया, हमने कर ली झीलें किसके बारे में, हमने झील कर ली लद्दाख की। आइए हेडिंग चेंज करते हैं, हेडिंग चेंज करते हैं और अब लिखते हैं क्या, अब लिखते हैं हमारा एक और यहां पर आपका जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एवं कश्मीर की झीलें, ठीक है, जम्मू एवं कश्मीर की झीलें, ठीक है। अब ये एक और आपका यूनियन टेरिटरी, आपका केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में जब हम लोग बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर में बात करिए, और सबसे पहले अगर हम लोग बात ना करें वूलर की, वूलर झील की, तो फिर मजा ही नहीं आएगा, है ना। वूलर झील, ये वूलर झील अपने में, अपने में विशेषताएं रखती है कई सारी, है ना। सबसे पहली चीज तो ये वूलर झील जो है याद रखिएगा, ये आपकी विवर्तनिकी घटना पर, आपके विवर्तनिकी घटना के कारण बनी है, ठीक है। इसका निर्माण जो है वो विवर्तनिकी घटना के कारण, मतलब कि टेक्टोनिक एक्टिविटी, टेक्टोनिक एक्टिविटीज से ये बनी है, है ना। हुआ क्या टेक्टोनिक एक्टिविटीज में, जब पहाड़ बन रहे थे, पहाड़ बन रहे थे तो इस प्रकार से यहां पर क्या हुआ, दरारें बन गई, है ना। जब कोई चीज मुड़ती है, कोई चीज मुड़ती है तो एक सोचो बिस्किट को अगर आप मोड़ो, एक आपका जो बिस्किट है अगर उसको मोड़ोगे तो दरारें बनेगी, और इस दरार में क्या हुआ, इन दरारों में पानी भर गया, इन दरारों में क्या हुआ, पानी भर गया, और ये आपकी क्या हुई, ये आपकी कहलाती है वूलर झील, ठीक है। अब वूलर में आपको एक चीज याद रखनी है क्या, कि वूलर में झेलम, झेलम नदी अपना जल गिराती है, झेलम नदी अपना जल यहां गिराती है, अपना जल गिराती है, झेलम नदी अपना जल गिराती है। लिख लो, झेलम रिवर जो है आपकी, ठीक है, उसका पानी वूलर झील में आता है, उसका पानी वूलर झील में आता है। और ये कश्मीर की बांदीपुर, बांदीपुर जिले में स्थित है, बांदीपुर जिले में स्थित है, ठीक है। इसमें जम्मू कश्मीर का कौन सा जिला है, तो बांदीपुर जिला है जहां पर वूलर झील बनी हुई है। अब वूलर झील के बारे में ये बात तो ऐसा हो ना कि हम लोग लिखेंगे नहीं। ये जो हमारा वूलर झील है ये भारत की, भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, मीठे पानी की झील है, मीठे पानी की झील है। याद रखिएगा, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वूलर झील, है ना। वूलर झील बहुत ही फेमस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। वूलर झील के बारे में एक चीज याद रखिएगा, वूलर झील के बारे में एक चीज याद रखिएगा कि ये वूलर झील जो है, है ना, ये वूलर झील जो है ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है आपकी, ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है वूलर झील क्योंकि वूलर झील का जल है ना, ये सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है किसके लिए, कश्मीर के लिए, कश्मीर घाटी के लिए। कश्मीर घाटी में इसका जल प्रयोग होता है, इसका जल प्रयोग होता है, है ना, वूलर घाटी में इसका जल प्रयोग होता है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं क्या होता है, यहां पर आप कह सकते हैं, यहां पर हम क्या कह सकते हैं, यहां पर हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा है वूलर झील, ये वूलर झील बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक है। कहां पर है, तो इसको यहां पर देख लेते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये है आपकी क्या वूलर, यहां पर क्या है, यहां पर है वूलर लेक, ठीक है, ये आपकी जो देख रहे हैं आप, ये क्या है, वूलर झील है। लिंक को यार बोलना पड़ जाता है, लिंक को शेयर करना पड़ेगा आपको, क्या है ना, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां पर आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है वूलर झील के बारे में जो बता रहा हूं। अब यहां पर एक और इंपॉर्टेंट झील आपकी कौन सी है, तो यहां पर एक और इंपॉर्टेंट झील है जिसको आप सब जानते हैं, डल लेक, डल झील। ठीक है, यहां पर आप एक और इंपॉर्टेंट चीज जानते हैं, वो क्या है, वो है आपका डल लेक। ठीक है, डल लेक जो है, डल लेक जो है ये भी कश्मीर घाटी में है, ये भी कश्मीर घाटी में है, कश्मीर घाटी में ये भी आपको दिखता है, है ना। और डल लेक जो है बेसिकली एक ऑक्सबो लेक है, ये गोखुर झील है, बेसिकली ऑक्सबो लेक है। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये क्या है, ये एक गोखुर झील है, ये गोखुर झील है जो कि झेलम नदी से अलग हो गई थी, ये गोखुर, गोखुर झील है। अब यहां पर पानी जो पहुंच रहा है, यहां पर हिमानीकृत पानी पहुंच रहा है, अलग अलग सरिताओं का यहां पर पानी, पानी पहुंच रहा है। डल झील जो है आप जानते हैं पर्यटन के लिए सबसे प्रसिद्ध है, पर्यटन के लिए ये प्रसिद्ध है, है ना, पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है। और यहां पर, यहां पर आपका हजार के आसपास जो है यहां पर आपकी क्या रहती हैं, बोट्स रहती हैं, है ना। यहां पर आपके पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है और हजार से ज्यादा आपके यहां पर बोट्स रहते हैं, हजार से ज्यादा क्या रहते हैं, बोट्स रहते हैं। दूसरी चीज याद रखिएगा कि यहां पर बहुत सारे आपके जो इसके बेसिन है, है ना, जो इसका बेसिन है उसके पांच भाग हैं, बेसिन के पांच भाग है, पांच सिरे हैं। ठीक है, जैसे कि एक है आपका नेहरू बेसिन, ठीक है, पहला लिख लो क्या है, नेहरू बेसिन, एक इसके पांच सिरे हैं, नेहरू बेसिन है, ठीक है, निशात बेसिन है, निशात बेसिन है, निशात बेसिन, ठीक है, निशात बेसिन है, ये याद रखिएगा। एक जगह पे है हजरत बाट, हजरत बाट, ठीक है, तो हजरत बाट बेसिन है, हजरत बाट बेसिन है यहां पर, ठीक है, हजरत बाट बेसिन है। और इस तरीके से यहां पर देखेंगे तो नागिन बेसिन और आपकी ब्रारी नाम्बल बेसिन भी है, ठीक है। तो यहां पर नागिन बेसिन है, यहां पर आपका नागिन बेसिन है, ठीक है, एक चीज और लिख लीजिएगा, यहां पर नागिन बेसिन है और आपका ब्रारी, ठीक है, ब्रारी नाम्बल बेसिन है, ठीक है। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहां पे पांच बेसिन जो है इसके, इसको भी लिख सकते हैं। क्लियर है बात यहां पर। तो ये जो है डल झील है, ये डल झील है और डल झील बड़ी प्रसिद्ध झील है, डल झील बड़ी प्रसिद्ध झील है, है ना। तो ये भी कश्मीर में है, ये भी आपका क्या है, ये भी कश्मीर की आपकी झील है। अब कश्मीर में ये कहां पर है, तो यहां पर हम देख सकते हैं, यहां पर ये वूलर झील के पास ही है डल लेक, ये, ये वाली जो है this is Dal lake, ये हमारी डल लेक है, ठीक है, जो कि वूलर झील के पास है। तो आपको जो ये पीडीएफ मिलती है, पीडीएफ में आपको यहां पर दिख जाएगा डल लेक, ठीक है। इसके पास ही यहां देखेंगे तो एक और आपकी झील दिख रही है, वो कौन सी है, नागिन झील है। यहां पर एक और आपको झील दिख रही है, ठीक है, जो कि क्या है, नागिन झील है, ठीक है, तो हेडिंग डाल लीजिए नागिन झील। नागिन झील कहां दिख रही है? ये भी कश्मीर की झील है। नागिन झील भी आपकी कश्मीर की झील है, ठीक है। कहां पर है? तो ये भी श्रीनगर में है, याद रखिएगा। ये झील जो है ये भी श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। जिला क्या पड़ता है? श्रीनगर पड़ता है। श्रीनगर में ये भी है, श्रीनगर जिले में नागिन झील है। नागिन झील आपके बहुत पास है किसके? जैसे कि यहां पर हमने बताया डल लेक के बहुत पास है। अब इसी की तरह एक और आपकी झील आती है, ठीक है, वो है शेषनाग झील। एक और आपकी झील यहीं पर आती है, शेषनाग झील, ठीक है। जी हाँ, एकदम सही पढ़ रहे हो तुम, ये शेषनाग है ना, शेषनाग झील, ये वही शेषनाग झील है, है ना, वेरीनाग शेषनाग, जहां से झेलम नदी की उत्पत्ति होती है, ठीक है, झेलम नदी से संबंधित, झेलम नदी से संबंधित, ठीक है, ये शेषनाग है आपका। ये भी कश्मीर में है, ऑब्वियस बात है, ये भी कहां पर है? ये भी कश्मीर में है, ठीक है, कश्मीर घाटी में ये भी आपकी चलती है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे इस तरीके से, तो ये हमारी कश्मीर, जम्मू कश्मीर की हो जाएंगे। लेकिन यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर एक और दो आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आप बोलते हैं मानसर, मानसर झील, ये याद रख लीजिएगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट है मानसर झील, ये पवित्र झील मानी जाती है। ये जो है झील मानसर झील, ये पवित्र झील मानी जाती है, पवित्र झील, ठीक है, ये मानसर झील पवित्र झील मानी जाती है। और यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज लिख लो क्या, कि मानसरोवर, मानसरोवर कश्मीर की, ये कश्मीर की मानसरोवर झील है, ये कश्मीर की मानसरोवर झील है, मतलब कि ये समझ सकते हैं कि ये कितनी पवित्र झील है, ये कितनी होली झील मानी जाती है मानसरोवर झील, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। इसी के साथ साथ आपको एक और झील बता दूं मैं यहां पर, जो कि अगेन यहां पर है आपका डल लेक और वुलर लेक के पास, नागिन के पास, और इसको बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं मानसबल झील, ठीक है। यहां पर एक और झील है आपकी, लिख लीजिएगा मानसबल झील, मानसबल झील, ठीक है, मानसबल झील। अब मानसबल झील याद रखिएगा कि इसमें ग्लेशियर्स का, ग्लेशियर्स मेल्ट होके आते हैं, है ना, इसमें जो है हिमनद जो है वो पिघल के आते हैं, तो इसका पानी, इसका पानी, इसका पानी अधिक होने पर, अधिक होने पर, अधिक होने पर झेलम नदी, झेलम नदी में चला जाता है, झेलम नदी में चला जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक्चुअली झेलम घाटी पे श्रीनगर के, ये कश्मीर के, ये कश्मीर की झेलम घाटी पर बसा हुआ है, ये कश्मीर की झेलम घाटी पे बसा हुआ है। और जब इसमें आउटफ्लो बहुत ज्यादा हो जाता है, जब यहां पर बहुत ज्यादा आपका पानी बढ़ जाता है, तो इसका पानी कहां चला जाता है, इसका पानी झेलम नदी में चला जाता है। ये भी कश्मीर की है। तो यहां पर हम देख लें कश्मीर की हम लोग ने कौन कौन सी बात करी। पहली हम लोग ने यहां पर कश्मीर के बारे में बात करी तो वो की क्या थी, वुलर झील थी, ठीक है। इसके बाद हम लोग ने बात करी यहां पर, तो सेकंड कौन सी थी, डल लेक थी। थर्ड हम लोग ने बात करी नागिन लेक, फोर्थ बात करी शेषनाग, फिफ्थ बात करी मानसर और सिक्स्थ बात करी मानसबल, है ना। ये जो है आपकी प्रमुख, ये कह सकते हैं ये प्रमुख झीलें हैं कहां की, कश्मीर की प्रमुख झीलें हैं, है ना। अब कश्मीर के बाद, कश्मीर के बाद अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग कहां पहुंचेंगे, कश्मीर के बाद हम लोग पहुंचते हैं हिमाचल प्रदेश, है ना। कश्मीर के बाद पहुंचते हैं हिमाचल प्रदेश और देखते हैं हिमाचल प्रदेश में कौन कौन सी प्रसिद्ध आपकी झीलें हैं। तो हेडिंग डाल लो, क्या हेडिंग डाल लो, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की झीलें, हिमाचल प्रदेश की झीलें, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की झीलें हम लोग करते हैं। कौन कौन सी है हिमाचल प्रदेश में, बहुत सारी हिमाचल प्रदेश में झीलें हैं, है ना। और आप क्योंकि जानते हैं हिमाचल प्रदेश भी पहाड़ी क्षेत्र है, तो यहां पर भी आपके बहुत सारी झीलें आपको नजर आती हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग यहां पर अगर बात करें, हम लोग अगर यहां बात करें तो आपको देख सकते हैं खजियार झील, है ना। हम लोग यहां पर क्या देख सकते हैं, खजियार। तो खजियार झील जो है ये बहुत ही फेमस झील है। खजियार झील काफी हाइट में है खजियार झील, और खजियार झील जो है ये बहुत ही फेमस झील है। खजियार लेक के बारे में याद रखिएगा कि ये हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में है, हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में है, चंबा जिला हिमाचल प्रदेश, ठीक है। खजियार झील चंबा जिले हिमाचल प्रदेश के में है, है ना। ये याद रखिएगा कि जो देवदार वृक्ष है, देवदार वृक्ष, देवदार वृक्ष से घिरा रहता है, ये देवदार वृक्ष से घिरा रहता है, तो इसलिए ये बहुत ही ज्यादा ज्यादा क्या होता है, खूबसूरत है। हर तरफ जो है देवदार के वृक्ष हैं और बीच में आपका छोटा सा खजियार आपका झील है। खजियार झील बहुत लोग जानते हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा कि अगर पूछा जाए एग्जैक्ट ये कहां पर झील है, तो ये याद रखिएगा आपका एक मणि महेश, मणि महेश चोटी पड़ती है, ठीक है। और ये पड़ती किसमें है, ये आपकी धौलाधार रेंज में पड़ती है, ठीक है। ये कहां पड़ती है, धौलाधार रेंज में, धौलाधार श्रेणी में। मणि महेश, मणि महेश चोटी, मणि महेश चोटी, वहीं पर ये बेसिकली आपको जो है मिलता है क्या, खज्जियार, खज्जियार, ठीक है, खज्जियार मिलता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे तो आपको एक और बहुत फेमस मिलेगा, एक और बहुत फेमस है खज्जियार है कहां पर, इसमें दिखा देते हैं मैप में, ये है खज्जियार, यहां पर है आपका खज्जियार, खज्जियार, ठीक है, इसे खिज्जियार भी बोलते हैं, खज्जियार भी बोलते हैं, राइट। अब इसी के पास, इसी के पास अगर आप देखेंगे तो एक और आपको यहां पर नजर आ रहा है, ठीक है, और वो क्या है, यहां पर देखेंगे आप इस तरफ तो यहां पर है चमेरा, चमेरा, ठीक है, चमेरा आपका एक और बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है सेकंड, यहां लिख सकते हो क्या, चमेरा झील, हिमाचल प्रदेश की एक और बहुत महत्वपूर्ण झील चमेरा झील, चमेरा लेक, ठीक है, लिख लो चमेरा लेक। बेटा मैं सारी चीजें करवा रहा हूं यहां पर, जो जो तुम्हारी इंपॉर्टेंट है, और जो झीलें हम लोग छोड़ेंगे वो झीलें एक्चुअली रामसार, कई सारे आपके वेटलैंड्स होंगे, वो हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। तो चमेरा झील याद रखिएगा कि चमेरा झील ये भी चंबा, चंबा जिला में पड़ता है, ये भी जो है चंबा जिला में पड़ता है। और चमेरा झील आपका बेसिकली पठानकोट जो है, पठानकोट, पठानकोट पंजाब में है। पठानकोट से जब आप चंबा जाते हो तो जो चंबा राष्ट्रीय मार्ग पड़ता है, पठानकोट से जो आपका चंबा रास्ता जाता है, यहीं पर इसी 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 मार्ग पे आपको चमेरा जो है, चमेरा नजर आता है, ठीक है, इसी मार्ग पे आपको चमेरा नजर आता है, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया हमारा, ये हमारा चमेरा हो गया। अब हम अगर बात करें तो एक और हमारा बहुत छोटा सा है, यहीं पर देख लो, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में यहां पर ये, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, भृगु, इसे क्या बोलते हैं, भृगु बोलते हैं, भृगु झील, ठीक है। तो ये हमारी कौन सी है, भृगु लेक है, भृगु लेक, ये थर्ड लिख लो, ये हमारी क्या है, भृगु, भृगु लेक है। ये कहां पर पड़ रही है, तो कुल्लू, कुल्लू जिला जो है हिमाचल प्रदेश का, वहां पर पड़ती है। हिमाचल प्रदेश का कुल्लू जिला जो है वहां पर पड़ती है भृगु, है ना। ये जिला इसलिए लिखवा दे रहा हूं, कभी कभार मैच the following में जिला भी तुम्हारा आ जाता है, है ना। तो जिले में गड़बड़ी ना करके आ जाना, जिले में गड़बड़ी कर दी तो पूरा समझ लो पूरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी आपकी, पूरी मेहनत जो है वेस्ट हो जाएगी। इसके बाद हम लोग अब कर रहे हैं जो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। चौथा, चौथा हम लोग करने जा रहे हैं जो, ये चौथा लिख लो, ये है आपका सूरज ताल। क्या है, सूरज ताल झील। ताल मतलब ही झील होता है, लेकिन ये हेडिंग डाल लो सूरज ताल, है ना। ये सूरज ताल जो देख रहे हैं आप, सूरज ताल बेसिकली है कहां पर, तो ये याद रखिएगा, ये बाड़ालाचा, जिसको बाड़ा लाचा बोलते हैं, बाड़ा लापचा भी बोलते हैं इसको, है ना, बाड़ा लापचा ला, लापचा ला। तो ये जो है आपका बाड़ा लापचा ला या बाड़ा लाचा, राइट, के निकट है स्थित, के निकट, या कह सकते हो के निकट मतलब उसके नीचे जो है, नीचे वहां पर स्थित है, बाड़ा लाचा के निकट स्थित है ये, ठीक है। बाड़ा लाचा ला जो है आपका मार्ग इसके निकट स्थित है। और आपको मालूम है स्पेशलिटी क्या है इसकी? इसकी स्पेशलिटी ये है बेटा कि जो आपका चंद्रभागा, भागा नदी जो है ना, भागा सरिता, जो चंद्रभागा वाली भागा सरिता थी, भागा सरिता का उद्गम यहीं से होता है। भागा सरिता का उद्गम जो है यहीं से होता है, सूरज ताल से। चंद्रभागा, चंद्रभागा, तो ये भागा वाली नदी है, यहीं पर लिख लो, चंद्रभागा में भागा नदी यहीं से निकलती है, ठीक है। ये बेसिकली है कहां पर, तो ये याद रखिएगा कि स्पीति, स्पीति लाहुल, स्पीति एवं लाहुल के मध्य है, के मध्य है, ठीक है। तो लाहुल और स्पीति जो घाटी है उसके मध्य आपका सूरज ताल है, सूरज ताल। ये सूरज ताल कहां पर है, तो ये रहा आपका सूरज ताल, ये है सूरज ताल, ठीक है, यहां पर है आपका सूरज ताल, ठीक। तो ये हमने सूरज ताल के बारे में बात कर ली, ये हमारा सूरज ताल हो गया। इसके बाद आप देखेंगे यहां पर तो और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, जैसे कि आपका रेणुका, रेणुका, रेणुका झील, ठीक है, रेणुका झील। ये रेणुका झील बहुत ही प्रसिद्ध झील है क्योंकि देवी रेणुका के नाम पे ये बनाई गई है, देवी रेणुका के नाम पे बनाई गई है। और जो जिला पड़ता है वो जिला पड़ता है सिरमौर जिला, ठीक है। जिला जो पड़ता है वो कौन सा पड़ता है, सिरमौर जिला पड़ता है, एचपी का, हिमाचल प्रदेश का। और इसका नाम जो है, इसका नाम, इसका नामकरण याद रखिएगा, इसका नामकरण देवी रेणुका, देवी रेणुका जो है उनके ऊपर पड़ा है, देवी रेणुका के ऊपर हुआ है, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा, राइट। तो रेणुका झील, रेणुका झील पे कई सारे प्रश्न आते हैं, कई सारे प्रश्न आते हैं, याद रखिएगा। ये जो है रेणुका झील टूरिज्म के लिए बहुत प्रसिद्ध है, है ना, ये पर्यटन के लिए बहुत प्रसिद्ध है। और यहां पर बहुत सारे आपके धार्मिक यात्री आते हैं, यहां पर याद रखिएगा बहुत सारे आपके धार्मिक यात्री आते हैं, इसलिए पर्यटन की दृष्टि से ये बहुत प्रसिद्ध है, पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है। बहुत लोग यहां जाते हैं, बहुत लोग ये जाते हैं, पर्यटन के लिए बहुत प्रसिद्ध है रेणुका झील। रेणुका झील के बाद अगर हम लोग कोई और बारे में बात करें तो आपका आता है एक आर्टिफिशियल लेक। अभी तक हम लोग ने आर्टिफिशियल लेक के बारे में बात नहीं करी थी, है ना। एक आता है आपका गोविंद सागर, कौन सा आता है? गोविंद सागर आता है। ये गोविंद सागर जो है कहां पड़ रहा है? बिलासपुर, है ना, बिलासपुर जिले में पड़ रहा है। ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो, डिस्ट्रिक्ट जो है एचपी का, वहां पर पड़ रहा है। और याद रखिएगा ये कहां बना है? सतलज के पानी को रोक के बनाया गया है, है ना। ये सतलज, सतलज के जल को रोक कर बनाया गया है, रोक कर, है ना। या आप कह सकते हो भाखड़ा, भाखड़ा बांध के पीछे, भाखड़ा बांध के पीछे का जलाशय है ये, भाखड़ा बांध के पीछे का जलाशय है, ठीक है। तो गोविंद सागर के बारे में अगर हम लोग बात करें, गोविंद सागर के बारे में, राइट, तो ये ऑब्वियस सी बात है जो हमारे आ, सिख गुरु रहे, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह, तो उनके नाम पे ये पड़ा है, गुरु गोविंद सिंह जी के, गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पर, के नाम पर यह नामकरण हुआ है, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा, गोविंद सागर, गोविंद सागर जो है वो इंपॉर्टेंट है। गोविंद सागर जो है वो याद रखिएगा आपका एक प्रकार से, एक प्रकार से बहुत बड़ी झील है, बहुत बड़ी झील है, आर्टिफिशियल झील है, भाखड़ा, भाखड़ा बांध के पीछे। अब आप कहेंगे सर आपने भाखड़ा लिखा, नांगल नहीं लिखा। बेटा नांगल जो है ना वो बहुत नीचाई में, नीचे है, है ना, बहुत ऊंचाई पे नहीं। ऊंचाई पे आपका क्या है? ऊंचाई पे आपका है भाखड़ा। नांगल जो है वो नीचे रोका गया है पानी सतलज का और वहां बनाया गया है, वो नांगल है। तो भाखड़ा ऊपर है, नांगल नीचे है। तो ये चीज आप याद रखिएगा, ऐसा ना समझिएगा कि आपका भाखड़ा और नांगल जो है वो एक है, अलग अलग है, इसको याद रखिएगा। क्या है? अलग अलग है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहां पर आप याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है आपका। अब यहां पर एक और हम लोग यहां पर झील के बारे में बात कर सकते हैं, ठीक है, एक और झील के बारे में बात कर सकते हैं, वो है पराशर झील, ठीक है। एक और झील है पराशर झील, पराशर झील, ये भी बड़ी ही खूबसूरत झील है और छोटी सी झील है। यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर है हमारी पराशर झील। हिमाचल प्रदेश के नीचे वाले भाग में हम देख रहे हैं क्या है, ये है हमारी पराशर या पराशर झील, ठीक है, पराशर झील है ये, ठीक। रेणुका के बारे में जो बात करी, रेणुका झील यहां पर है, ये है आपकी रेणुका झील, है ना। तो इस प्रकार से रेणुका झील आपने यहां पर देखी, है ना। तो ये है आपकी बहुत फेमस पराशर झील। पराशर झील कहां पर है? ये भी हिमाचल प्रदेश में है, है ना। इसी के साथ एक और झील यहां पर है, नाको झील। आठवां लिख लो, नाको झील, ठीक है, नाको झील, लिख लिए नाको झील। ये नाको झील भी बहुत प्रसिद्ध है, नाको झील भी बहुत प्रसिद्ध है, है ना। पराशर जो है, पराशर बेसिकली कहां पर है? आप जब मंडी जाते हैं, मंडी, मंडी हिमाचल प्रदेश में बहुत फेमस है मंडी, है ना, मेडिकल के लिए बहुत फेमस है मंडी बेसिकली, राइट। अगर आप देखेंगे बहुत सारे वहां पर फार्मास्यूटिकल कंपनीज बने हुए हैं, वहीं पर ये पराशर झील है। और नाको झील बुद्धिस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, बुद्धिस्ट के लिए नाको झील जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। किन्नौर जिला है, किन्नौर, किन्नौर जिला, ठीक है, किन्नौर जिले में स्थित है एचपी के, ठीक है, किन्नौर जिले में स्थित है एचपी के। और या, यहां पर याद रखिएगा कि इस झील के पास, झील के निकट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि बुद्धिस्ट के लिए बहुत जरूरी है। यहां चार बौद्ध मंदिर हैं, यहां पर चार बौद्ध मंदिर हैं, ठीक है, यहां पर चार बौद्ध मंदिर है। तो ये नाको झील जो है, नाको झील ये बुद्धिस्ट के लिए बहुत ही ज्यादा सेक्रेड या आप कह सकते हैं पवित्र झील है। है कहां पर? तो किन्नौर जिला है, किन्नौर जिले में आपको ये दिखेगी। क्लियर है बात यहां पर? क्लियर है बात आपकी? ठीक है। एक और आपकी छोटी सी झील है यहां पर, यहां पर एक और आपकी एक छोटी सी झील है, ये इसी, इसी के पास, इसको बोलते हैं रेवलसर, रेवलसर, ठीक है। ये रेवलसर झील जो है, रेवलसर झील, ये झील भी याद रखिएगा कहां पर है, तो ये टेंथ लिख, नाइन्थ लिख लो। ये जो झील है ये भी मंडी में है, ये भी मंडी में है ना। तो इस प्रकार से, इस प्रकार से रिवीजन अगर हम कर लें, इस प्रकार से अगर हम रिवीजन कर लें तो हमने देखा यहां पर सबसे पहले देखा हमने क्या, खजियार झील। खजियार झील जो है हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में चंबा जिले पर पड़ता है खजियार झील। ये बेसिकली मणि महेश एक वहां पर चोटी है, वहीं पर काफी हाइट पे स्थित है और ये देवदार के वृक्षों से घिरा हुआ है, इसलिए बड़ा ही आप कह सकते हैं दृश्य में देखने में बड़ा ही ब्यूटीफुल है, सीनिक इसका व्यू आता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं तो यहां पर चमेरा झील है। चमेरा झील कहां पर है? तो चमेरा झील आपका चंबा जिले में है और ये जब आपका पठानकोट से हम चंबा जाते हैं तो उस मार्ग में हमको देखने को मिलता है। एक छोटी सी झील और है भृगु झील। भृगु झील जो है हमारे कुल्लू जिले में है, याद रखिएगा। भृगु झील कहां पर है? बोलते चलो, जहां भी बैठे हो ना, जहां भी बैठ के पढ़ रहे हो, बोलते चलो, भृगु, भृगु झील कहां है? कुल्लू जिले में है, ठीक है। इसके बाद बहुत फेमस हमारा क्या, सूरज ताल। यहां से क्वेश्चन बहुत बार आते हैं। भागा रिवर जो है इसी सूरज ताल से निकलती है, जो कि बाड़ा लापचा, बाड़ा लापचा दर्रा जो है, बाड़ा लापचा दर्रा के निकट है ये, है ना। और याद रखिएगा कि लाहुल स्पीति जो घाटी है उनके मध्य ये जो आपका है सूरज ताल है। रेणुका झील, अगेन देवी रेणुका के नाम पर ये रेणुका झील पड़ा हुआ है। ये रेणुका झील जो है सिरमौर जिले में पड़ता है और याद रखिएगा कि ये पर्यटन के लिए धार्मिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। गोविंद सागर के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहां याद रखिएगा गोविंद सागर एक आपका क्या है, ये एक आपका कृत्रिम झील है। याद रखिएगा ये क्या है, ये एक आपका कृत्रिम झील है, कृत्रिम झील, ठीक है, मतलब आर्टिफिशियल लेक है ये, है ना। यहां पर नदी का पानी रोका गया है, सतलज नदी का पानी रोका गया है, भाखड़ा के पीछे जो है उसी को हम बोलते हैं क्या, गोविंद सागर। पराशर झील जो है ये अगेन बहुत ही टॉप पे है, मंडी में है ये, मंडी, मंडी हिमाचल प्रदेश में है। नाको जो है ये आपका किन्नौर में है, और नाको इसलिए फेमस है क्योंकि यहां पर चार आपके बौद्ध मंदिर पड़ते हैं। इसी के साथ अगर हम देखेंगे तो हमारा रेवलसर आपका जो है रेवलसर, ये रेवलसर कहां पड़ता है? मंडी में पड़ता है, मंडी में पड़ता है। क्लियर है बात यहां पर? ये हमने पढ़ लिया किसका? ये हमने पढ़ लिया हिमाचल प्रदेश का। ये हमने किसका पढ़ा? हिमाचल प्रदेश का। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में? अब हम लोग बात करेंगे उत्तराखंड की झीलों के बारे में। उत्तराखंड में भी बहुत झील है, ठीक है। तो हेडिंग डाल लीजिए, उत्तराखंड की झीलें, उत्तराखंड की झीलें, ठीक है। यहां पर हेडिंग डाल लीजिए उत्तराखंड की झीलें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है उत्तराखंड की झीलें, है ना। उत्तराखंड भी आप जानते हैं बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, तो यहां पर भी बहुत सारे ग्लेशियर्स से बनी हुई झीलें हैं। यहां पर बहुत सारी टेक्टोनिक एक्टिविटीज से बनी हुई झीलें हैं, है ना। इसमें एक झील हम लोग बात करते हैं, एक झील के बारे में। ये झील का नाम है क्या? भीमताल। ये ऐसी झील है जिसके बारे में बहुत ज्यादा बात नहीं हो पाती है। ये जो भीमताल झील है, भीमताल झील के बारे में ज्यादा बात नहीं होती है। हालांकि ये बड़ी प्राचीन झील है, लेकिन नैनीताल, जो नैनीताल है, नैनीताल, नैनी झील जो है, वहां पर उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ने के कारण जो हमारा भीमताल है, भीमताल की इंपॉर्टेंस खत्म हो गई। ये भीमताल याद रखिएगा, ये पड़ता कहां पर है? तो ये पड़ता है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में ही, है ना। ये भीमताल जो है ये थोड़ा सा हाइट में नीचे है, ये उतनी ऊंचाई में पड़ता नहीं है आपका, ठीक है। भीमताल में, भीमताल में याद रखिएगा, भीमताल के मध्य, इसके मध्य एक छोटा सा द्वीप है, एक छोटा सा द्वीप है, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा कि लोग अब जब नैनीताल आते हैं तो भीमताल भी जाते हैं, तो विदेशी आपके हों चाहे देशी ट्रैवलर्स हो, ये सारे भीमताल घूमकर आते हैं, ठीक है। हाँ, ये जरूर है कि इसने इसका जो है उतना महत्व अब नहीं रह गया नैनीताल के बाद। फिर मतलब आपकी कौन सी आ जाएगी? तो ऑब्वियस सी बात है नैनी झील। आपकी कौन सी आ जाएगी? नैनी झील, ठीक है। ये नैनी झील ही कहलाती है क्या? नैनीताल। ये नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है बेसिकली। नैनीताल डिस्ट्रिक्ट जो उत्तराखंड का है वहां पर यह पड़ता है, उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। पर्यटन की दृष्टि से बहुत फेमस टूरिस्ट प्लेस है नैनीताल। इनफैक्ट दिल्ली वैली के जितने भी, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, जितने भी यहाँ पर लोग रहते हैं वो नैनीताल घूमने जरूर जाते हैं, है ना। हल्द्वानी के निकट है, काफी पास है, बहुत ज्यादा दूर भी नहीं है नैनीताल से, आपके सेंटर दिल्ली से, इसलिए पर्यटन की दृष्टि से बहुत प्रसिद्ध है आपका नैनी। लेकिन अब हम लोग एक बात करते हैं बड़ी ही इंटरेस्टिंग झील के बारे में, जो कि है आपका रूपकुंड, है ना, रूपकुंड झील। ये याद रखिएगा रहस्यमयी झील है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रहस्यमयी झील भी बोलते हैं, रहस्यमयी झील भी कहलाती है ये। अब आप बोलेंगे रहस्यमयी झील क्यों कहलाती है? क्योंकि यहां पर 600 कंकाल एक साथ मिले थे। इस झील के निकट 600 कंकाल एक साथ मिले, एक साथ मिले थे, ठीक है, याद रखिएगा। ये जो है यहां पर, तो यहां पर आप ऑब्वियसली बात है घूमने तो नहीं जाएंगे, है ना, ये रूपकुंड आपका जो है, रूपकुंड घूमने तो जाओगे नहीं। 600, 600 आपका जो है, 600 कंकाल यहां पर मिले थे। अब रेडियो जब डेटिंग करी गई तो ये पता चला गया रेडियो डेटिंग की मदद से कि यहां पर महामारी हुई थी और किसी महामारी में एक साथ आपके जो है 600 लोग मर गए थे, 600 लोग एक साथ मर गए थे। ये आपका क्या है, ये आपका है रूपकुंड बेटा, ठीक है, ये क्या है, रूपकुंड है। याद रखिएगा एक कंकाल जो मिले थे ये 1942 में, 1942 में देखे गए थे, ये 1942 में देखे गए थे, ठीक है। 1942 ईस्वी में आप कह सकते हैं ये देखे गए थे। क्लियर है बात यहां तक, ठीक है। इसकी ऊंचाई अगर आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा ऊंचा है, 5030 मीटर पे है, मतलब कि 5 किलोमीटर की हाइट पे है, थोड़ा मोटा हाइट नहीं, बहुत ऊंचाई पे है, बहुत ठंडा रहता है, लगभग बर्फ से ये घिरा रहता है, लगभग ये बर्फ से क्या होता है, ये लगभग बर्फ से घिरा रहता है। इसको बोलते हैं रूपकुंड। और ये रूपकुंड है कहां पर, तो याद रखिएगा ये उत्तराखंड में ही पड़ता है रूपकुंड आपका, ठीक है। ये कहां पड़ता है, उत्तराखंड में ही आपका पड़ता है। इसके बाद अगर हम लोग एक और झील के बारे में बात करें तो एक झील आपकी बड़ी प्रसिद्ध झील है, उसको हम लोग बोलते हैं सात ताल। क्या बोलते हैं, सात ताल झील बोलते हैं, सात ताल झील, ठीक है। ये सात ताल झील जो है, ये सात ताल झील कैसे बनी, तो सात ताल थे, सात आपके lakes थे, है ना, वो लेक सात बने और बाद में उसका पानी बढ़ता चला गया, तो ये सात lakes जो हैं आपस में मिल गए, पानी ऊपर आ गया, ये मिल गए, और ऐसा प्रतीत ही नहीं होता है कि इसके नीचे सेवन आपके lakes मिले हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये भी, ये भी उत्तराखंड में है। कहां पर है उत्तराखंड में, ये जो है आपके उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है सात ताल, है ना। और यहां पर याद रखिएगा सात, सात तालों के, लिख लो, सात तालों के समागम से, सगा-, समागम से निर्मित, ठीक है, निर्मित। तो ये सात ताल है, बहुत फेमस है, यहां टूरिस्ट खूब आते हैं, यहां पर बहुत सारे आप कह सकते हैं you know, बहुत सारे एक्टिविटीज होती हैं, यहां पर लोग जो है बहुत सारे एक्टिविटीज करते हैं, तो ये बहुत फेमस है। इसी की तरह एक और आपका बहुत फेमस है और इसको बोलते हैं हम क्या, नौ कुचिया ताल, ठीक है, क्या बोलते हैं, नौ कुचिया ताल। अब आप बोलेंगे सर ये नौ कुचिया ताल, ये सात ताल, नौ कुचिया ताल सब भीमताल के पास है। सब कहां पर है, ये भीमताल के पास है बेसिकली, ठीक है। और नौ कुचिया ताल जो नाम आप देख रहे हो यहां पर नौ कुचिया ताल, ये एक्चुअली कुचिया मतलब होता है कोने, तो इस ताल के एक नौ कोने हैं अलग अलग, और एक कोने से आप नौ कोनों को नहीं देख पाते हो, है ना। तो ये इस प्रकार से बना हुआ है कि आपको यहां पर अलग अलग कोने आपके बने हुए हैं, नौ कोने हैं बेसिकली। तो यहां पर याद रखिएगा कि नौ, नौ कोनों से नौ कोने हैं, नौ कोने हैं इस झील में, इस झील में, ठीक है, इस झील में। और यहां पर भी बहुत सारा बोटिंग और टूरिज्म आपका हो रहा है, लोग बहुत यहां पर घूम रहे हैं, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक। इसके बाद एक और आपका आता है गौरी कुंड, ठीक है, एक और आपका है गौरी कुंड। अब ये जो गौरी कुंड है, ये गौरी कुंड, ये जो आपके you know Gauri कुंड कैसा है, गौरी कुंड एक्चुअली यहां पर बहुत ही, बहुत सारे हिमनद आपको नजर आते हैं गौरी कुंड में, ठीक है, ये भी उत्तराखंड में है। और जो हमारे शिव भगवान की, ठीक है, जो हमारे शिवा की वाइफ थी पार्वती, उनका नाम गौरी भी था, है ना। तो ये याद रखिएगा कि शिव जी की, शिव जी की पत्नी, पत्नी पार्वती जी का अन्य नाम, जी का अन्य नाम गौरी था, गौरी था। उन्हीं के नाम पे ये पड़ा हुआ है गौरी कुंड, ठीक है, उन्हीं के नाम पे पड़ा हुआ है क्या, गौरी कुंड। क्लियर है बात यहां पर, क्लियर है यहां तक सबके बात, इज इट क्लियर? ठीक है, इज इट क्लियर? अच्छा यार, एक मैं आपको बताना भूल गया, हिमाचल प्रदेश में चंद्रताल है ना, एक मैं हिमाचल प्रदेश में बताना भूल गया यार, चंद्रताल, तो ये लिख लो हिमाचल प्रदेश में एक चंद्रताल है ना, अलग से एक लिख लो चंद्रताल, ये टेंथ हमारा है, हिमाचल प्रदेश में बताना भूल गया चंद्रताल, ठीक है। ये चंद्रताल बहुत ही फेमस है, ये चंद्रताल जो है ये बहुत ही फेमस है, इसलिए इसको बताना भी जरूरी है। तो आप बोलेंगे कि सर इसमें क्या ऐसा है, तो याद रखिएगा जो चंद्रताल है ये लाहुल और स्पीति, लाहुल और स्पीति के मध्य ये भी है, ठीक है, ये लाहुल और स्पीति के मध्य है आपका। और इसका अन्य नाम जो है, इसका एक अन्य नाम भी है, वो क्या है आपका, वो है आपका सो चिगमा, ठीक है, इसका अन्य नाम क्या है, सो चिगमा, ठीक है, इसका अन्य नाम है, ये याद रखो क्योंकि ये पेपर में आ सकता है अन्य नाम सो चिगमा। और दूसरी चीज यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट क्या बतानी है, दूसरी चीज इंपॉर्टेंट ये बतानी है कि जो हमारा आईयूसीएन है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, रेड लिस्ट में क्या आता है हमारा स्नो लेपर्ड, हिम तेंदुआ जिसको बोलते हैं हम लोग, है ना, क्या बोलते हैं, हिम तेंदुआ या स्नो लेपर्ड आता है। तो ये याद रखिएगा यहीं पर, यहां मिलता है, है ना, ये याद रखिएगा यहां पर मिलता है, रेड लिस्ट में आता है। इसको लिख लो, इसको कहीं पर भी लिख लो आप, ठीक। अब हम किसके बारे में बात करेंगे, अब हमने उत्तराखंड के बारे में बात कर लिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे, वी विल टॉक अबाउट, आपका हरियाणा और पंजाब। तो लिख लो हरियाणा एवं पंजाब की झीलें। बहुत सारी झील हैं यहाँ पर पंजाब में भी, पंजाब में भी बहुत सारी झीलें हैं। इनफैक्ट हमको पता चलेगा जब हम लोग बात करेंगे किसके, रामसार आर्द्र भूमि के बारे में बात करेंगे, रामसार आर्द्र भूमि के बारे में बात करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर वाकई में बहुत सारी आपकी झीलें हैं। जैसे कि, जैसे कि आपकी एक झील है जिसको हम बोलते हैं हरिके, हरिके जलाशय। क्या? हरिके जलाशय। तो हरिके जलाशय जो है ये पंजाब में है, लेकिन ये हरिके जलाशय बेसिकली है कहां पर, एग्जैक्टली कहां पर है, तो याद रखिएगा ये वहीं पर है जहां पर सतलज, आपको याद है मैंने बताया था, सतलज एवं ब्यास का ये क्या है, सतलज एवं ब्यास यहां पर यहां संगम होता है, कॉन्फ्लुएंस होता है, है ना। यहां पर क्या होता है, सतलज एवं ब्यास का संगम होता है। और यहीं पर हमने हरिके बैराज बनाया है, यहीं हमने क्या बनाया है, हरिके बैराज बनाया है, हरिके बैराज बनाया है। और इसी बैराज के पीछे, इसी के पीछे जो जलाशय है उसको हम क्या बोलते हैं, हरिके जलाशय बोलते हैं। मतलब हमने पानी रोका है दो नदियों का, और दो नदी के बाद जो हमें यहां पर आपको झील मिल रही है वो हमारी कैसी झील हो जाएगी, तो आप कहेंगे सर ये तो फिर हो गई हमारी कृत्रिम झील, आर्टिफिशियल लेक। ये हमारी क्या हो गई सर, ये हो गई सर हमारी आर्टिफिशियल लेक। बताओ हुई कि नहीं हुई? ये हो गई हमारी कृत्रिम झील, है ना, ये हमारी कृत्रिम झील हो गई, ये आर्टिफिशियल लेक हो गई। पानी रोका हमने, हरिके बैराज पे पानी रोका, ठीक है, ये हमारी इंपॉर्टेंट झील है। इसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे, इसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे तो कंजिल, है ना, या कंजली जिसको हम बोलते हैं वो भी आपका आता है। तो यहां पर हम देख लेते हैं हरिके कहां पर है। हरिके आप देख सकते हैं, ये हरिके है, दिस इज हरिके, ये हरिके है, और इसी के जस्ट नीचे थोड़ी दूर पे देखोगे तो कंजली है, यहीं पर क्या है, कंजली, ठीक है। तो यहां पर लिख लीजिए, यहीं पर लिख लीजिए क्या, कंजली, कंजली आर्द्र भूमि, कंजली आर्द्र भूमि। ये बेसिकली कहां पर है, तो ये कपूरथला, ये कपूरथला पंजाब में है ना, जहां पर रेलवे के कोचेस बनते हैं, कपूरथला, ये उस कपूरथला की बात हम लोग कर रहे हैं जहां पर रेलवे के कोचेस बनते हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये याद रखिएगा एक कृत्रिम झील है, ये याद रखिएगा एक कृत्रिम झील है। और यहां पर कौन सी पानी को रोका गया है, तो एक पानी है बीन, है ना, एक पानी है बीन रिवर, बीन नदी, ठीक है, बीन नदी है आपकी। और ये बीन नदी किसकी सहायक है, याद रखिएगा, ब्यास की सहायक नदी है, ब्यास की सहायक नदी, तो यहाँ पर हमने ये कैसे बनाया है, बीन नदी को रोका है कपूरथला में, और वहाँ पर बन गई है क्या आपकी कंजली आर्द्र भूमि बनी है, कंजली आर्द्र भूमि। अब इसके बाद एक फेमस है हमारा रोपड़, ठीक है, रोपड़ वेटलैंड, क्लियर है, रोपड़ वेटलैंड। तो अब रोपड़ जो है, रोपड़ आर्द्र भूमि, रोपड़ वेटलैंड या रोपड़ आर्द्र भूमि, ठीक है। और ये याद रखिएगा कि सतलज नदी, सतलज नदी जो है उसको रोक के पंजाब में बनाया है रोपड़, ठीक है। तो रोपड़ हमारी ये नदी है, बहुत प्रसिद्ध नदी है। क्लियर है बात सबके? सबके क्लियर है? ठीक है। तो ये हो गई हमारी क्या, ये हो गई हमारी पंजाब की कुछ प्रमुख नदियाँ, पंजाब की सॉरी प्रमुख झील। इसके बाद आपका आता है हरियाणा। हरियाणा में है आपका बड़कल, बड़कल लेक। तो यहाँ पर क्या आता है, बड़कल झील, ठीक है। ये हरियाणा में बड़खल झील जो है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हरियाणा है हमारा, और यहाँ पर है ये बड़कल, ठीक है। और यहाँ पर एक, एक और है सूरज कुंड, यहाँ पर एक और है सूरज कुंड, ठीक है, सूरज कुंड। तो यहाँ पर एक और है सूरज कुंड। तो यहाँ पर बेसिकली दो हैं आपके, एक है आपका बड़कल और दूसरा क्या है सूरज कुंड। दूसरा कौन सी है झील, सूरज कुंड झील है। दूसरी आपकी सूरज कुंड झील है। जब हम बात करते हैं बड़खल की तो याद रखिएगा ये फरीदाबाद हरियाणा में है, है ना। ये फरीदाबाद, फरीदाबाद जो कि दिल्ली से सटा हुआ है, फरीदाबाद हरियाणा में है। और ये बेसिकली जो आपकी है ये अरावली, अरावली श्रेणी से, अरावली श्रेणी में स्थित है। ये अरावली श्रेणी में स्थित है, ठीक है, ये अरावली श्रेणी में स्थित है। वहीं अगर हम लोग बात करें सूरजकुंड, तो सूरजकुंड की बहुत इंपॉर्टेंस है। इसलिए इंपॉर्टेंस है कि ये आपके अरावली हिल्स पे तो है, लेकिन ये आर्टिफिशियल लेक है, ठीक है, ये आर्टिफिशियल लेक है और यहाँ पर बहुत सारे मेले भी लगते हैं। ये आपका क्या है, ये एक आर्टिफिशियल लेक है, आर्टिफिशियल लेक है, एक कृत्रिम झील है, मतलब कृत्रिम झील है, ठीक है। यहाँ पर पशु मेला भी लगता है, यहाँ पर पशु मेला लगता है। और ये जो है अरावली, अलाव-, अरावली श्रेणी में स्थित है, ठीक है, तो अरावली श्रेणी के बैकड्रॉप में बेसिकली ये स्थित है, मतलब उसके पीछे स्थित है। ठीक है, तो ये है आपकी सूरज कुंड, ये है सूरज कुंड। तो यहाँ पर हम लोगों ने बहुत सारे कर लिए। ये पीडीएफ कैसे मिलेगी? ये पीडीएफ आपको इसी लिंक में, जब क्लास खत्म हो जाएगी लिंक में तुम कमेंट करोगे कि सर क्लास हमें समझ में आई कि नहीं आई, तब मिलेगी लिंक। नहीं, ऐसा नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो ये हो गई हमारी हरियाणा की दो प्रमुख। ठीक है, अब आते हैं हम लोग किसके बारे में। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी आपको झील नजर आ रही है, और ये झीलें हैं राजस्थान की झीलें हैं, है ना। राजस्थान, राजस्थान की झीलें, राजस्थान की झीलें। अब राजस्थान में ज्यादातर झीलें जो होती हैं वो आपकी कैसी होती हैं? लवणीय होती है, मतलब कि सलाइन होती है। और इसमें सबसे पहले जो झील है वो हम कौन सी करेंगे बात? सांभर झील के बारे में बात। किसके बारे में बात करेंगे? सांभर झील के बारे में बात करेंगे। ये सांभर झील लगभग 60-70 किलोमीटर जयपुर से जो है दूर स्थित है। 60-70 किलोमीटर, बहुत ज्यादा तो नहीं, 60-70 किलोमीटर ये जयपुर से दूर स्थित है आपका, है ना। तो आप लिख सकते हैं 60 से 70 किलोमीटर जयपुर, जयपुर से दूर। ठीक है, ये जो है आपका एक खारी झील है, ये आपकी खारी झील है। इनफैक्ट ये भारत की, भारत की भूमि के अंदर स्थित, भारत की भूमि के अंदर स्थित सबसे बड़ी, सबसे बड़ी, सबसे बड़ी खारे जल की झील है, सबसे बड़ी खारे जल की झील है, सबसे बड़ी खारे जल की झील है। ठीक है, तो सांभर झील, सांभर झील, और यहाँ पर आपको सांभर डियर भी मिलते हैं। यहाँ पर आपको क्या मिलते हैं? सांभर डियर भी मिलते हैं। याद रखिएगा, यहाँ पर आपको सांभर हिरन भी मिलते हैं, यहाँ पर मिलते हैं आपको। ठीक है, सांभर हिरन भी मिलते हैं। क्लियर है बात यहाँ तक? सांभर झील कहाँ पर है? सांभर झील तो मैंने आपको बताया कि ये सांभर झील जो है ये जयपुर के बहुत पास है, इसी को हम बोलते हैं सांभर झील, है ना। इसको सांभर सॉल्ट लेक भी बोलते हैं, सांभर सॉल्ट लेक भी इसको बोलते हैं। ठीक है, ये सांभर सॉल्ट लेक है, बहुत ही प्रसिद्ध है। इसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे तो हमें यहाँ पर बात करनी है किसकी, एक और झील के बारे में जिसका अपना एक अलग महत्व है, पुष्कर झील। कौन सी झील है? पुष्कर झील। ये पुष्कर झील अजमेर जिले में पड़ती है। पुष्कर झील जो है अजमेर जिला, वहाँ पर ये पड़ती है। पुष्कर मेला बहुत प्रसिद्ध है, है ना। यहाँ पर वार्षिक मेला होता है, यहाँ पर वार्षिक मेला होता है, ये बहुत प्रसिद्ध है। और याद रखिएगा कि ये जो पुष्कर झील है, पुष्कर झील, इसका इंपॉर्टेंस इसलिए बहुत है क्योंकि ब्रह्म, जो भगवान थे, जिनको गॉड ब्रह्मा बोला जाता है, ठीक है, वो यहीं पर थे, ऐसा माना जाता है वो यहीं पर स्थित हैं। तो इसलिए पुष्कर झील की बहुत, पुष्कर झील का जो है महत्व बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा महत्व है पुष्कर झील का। तो यहां धार्मिक यात्री पुष्कर लेक में आपके बहुत आते हैं, बहुत सारे आपके धार्मिक यात्री जो हैं वो आपको पुष्कर लेक में नजर आते हैं, ठीक है। ये चीज आप समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थैंक यू सुमन, आपको अगर क्लास अच्छी लग रही है तो, है ना, एंड आप तो मुझे लग रहा है कि मुझे हर जगह ढूंढ रहे हो तुम, और मेरे व्लॉग तक तुमने जो है देखने चालू कर दी हैं, ढूंढ ढांड के मेरा व्लॉग भी ढूंढ लिया है, बहुत जल्द व्लॉग भी स्टार्ट करेंगे अपना नया, ठीक है। तो यहां पर हम लोग जो है पुष्कर झील के बारे में बात कर रहे हैं, और पुष्कर झील के साथ, पुष्कर झील के बारे में बात तो हमने करी है, इसके बाद जो हम लोग बात करेंगे यहां पर वो बात करेंगे कुछ प्रमुख लेख की, और इस प्रमुख लेख में एक बहुत प्रमुख लेख है आपकी धीवर लेक, ठीक है, धीवर झील। धीवर झील जो है ये एक कृत्रिम झील है, ठीक है, ये क्या है, ये एक आपकी कृत्रिम झील है धीवर झील, ठीक है, ये एक आर्टिफिशियल लेक है आपका धीवर झील। और धीवर झील जो है ये याद रखिएगा उदयपुर के निकट है, उदयपुर से लगभग 45 किलोमीटर दूर है, उदयपुर के ये निकट है, उदयपुर के निकट है। कहां पर है ये? ये उदयपुर के निकट है, है ना। और राणा जयसिंह ने सत्रहवीं सदी में, सत्रहवीं सदी में याद रखिएगा, सत्रहवीं सदी में एक राणा जयसिंह थे, राणा जयसिंह ने, राणा जयसिंह ने एक यहां, एक यहां पर एक आप कह सकते हैं मौसमी सरिता है, राणा जयसिंह ने गोमती, गोमती नदी या सरिता कह लो, गोमती सरिता पर संगमरमर, वहां पर आप जानते हैं मार्बल बहुत मिलते हैं, ठीक है, संगमरमर की दीवार खड़ी की थी, दीवार खड़ी की थी, ठीक है। और दीवार जब ये खड़ी की, दीवार खड़ी की तो क्या बना, आर्टिफिशियल लेक बन गया। दीवार जब खड़ी करी तो नदी का जो पानी है वो रुक गया, आर्टिफिशियल लेक बन गई। और यहां पर कुछ ऊंचे ऊंचे टीले थे जो कि द्वीप बन गए। यहां पर पहले से कुछ टीले थे, अब नदी का पानी ऊपर आया तो सारा भाग तो जलमग्न हो गया और कुछ ऊंचे टीले जो है वो द्वीप की तरह नजर आए, ठीक है। तो यहां पर आपको तीन द्वीप भी नजर आते हैं, तीन द्वीप भी मिलते हैं, याद रखिएगा, तीन द्वीप भी मिलते हैं, ठीक है। और इसमें जो है याद रखिएगा सबसे बड़ा द्वीप, इनमें सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो वो है जयसमंद, जयसमंद सैरगाह। ये जयसमंद सैरगाह जो है ये बेसिकली अब क्या है, अब ये बेसिकली टूरिज्म के लिए प्रसिद्ध हो गया। यहां पर रिजॉर्ट बना दिया गया है। अब यहां पर बहुत फेमस क्या बना दिया गया है, रिजॉर्ट बना दिया गया है। तो लोग यहां पर क्या करते हैं, घूमने यहां पर घूमते हैं। अगर वो एक मूवी आई थी श्रीदेवी की लड़की, मैं नाम भूल गया क्या नाम है उसका, और जो शाहिद कपूर का भाई है, दोनों हीरो हीरोइन का नाम नहीं मालूम है। कोई मूवी आई थी उसमें शूटिंग दिखाई है उदयपुर की, तो उसमें आपको मिलेगा धीवर झील, आपको वहां पर मिलेगी, धीवर झील की भी वहां पर शूटिंग है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि धीवर झील जो है वो इस प्रकार से नीचे की तरफ है, यहां पर, यहां है धीवर झील, ठीक है। ये हमारी क्या है, धीवर, धीवर झील, धीवर लेक, ठीक है। राजस्थान की बहुत फेमस लेक है, राजस्थान की जो है बहुत फेमस लेक है। इसके साथ ही साथ राजस्थान में और भी छोटी छोटी आपकी lakes हैं जो प्रसिद्ध हैं, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं, जैसे आप यहां पर देख सकते हैं एक लेक है, है ना, इसको हम बोलते हैं फतेह सागर। एक हमारी लेक है यहां पर क्या, फतेह सागर। तो लिख लो, हेडिंग डाल लो, हेडिंग डाल लो फतेह, फतेह सागर। एक यहां पर हेडिंग डाल लो, क्या है, फतेह सागर, है ना, फतेह सागर। फतेह सागर के बारे में कुछ खूबी समझ लो, ये भी आपकी जो है उदयपुर में स्थित है, ठीक है, ये भी उदयपुर में स्थित है, ठीक है। और ये भी क्या है, ये भी जो आपके उदयपुर में कई सारे द्वीप बने हैं उसी में से एक है। उदयपुर लिख लो बस, उदयपुर, फतेह सागर, ठीक है। फिर आप देखेंगे तो एक हम लोग और करेंगे नक्की। यहां पर आप देखते हैं नक्की झील है, यहां पर क्या है, नक्की, है ना। तो ये नक्की झील के बारे में भी लिख लो, नक्की झील के बारे में लिख लो। ये नक्की झील भी राजस्थान की बहुत प्रसिद्ध झील है। और उदयपुर जो आप देख रहे हैं, उदयपुर, ये उदयपुर के निकट, ठीक है, उदयपुर के निकट आपका पड़ता है माउंट अबू, ठीक है, उदयपुर के निकट पड़ता है माउंट अबू, माउंट अबू में स्थित है, माउंट अबू में स्थित है नक्की झील। नक्की झील लोग घूमने जाते हैं, नक्की झील माउंट अबू में स्थित है। इसके बाद आप बात करेंगे अगर तो आपको बाड़मेर रीजन में, बाड़मेर जो क्षेत्र है, है ना, अगेन आपका बॉर्डर वाला क्षेत्र है बाड़मेर, यहां पर आपको पड़ती है एक कौन सी झील, उसको हम बोलते हैं पंचपदरा। यहां पर आपकी एक झील पड़ती है पंचपदरा झील, ठीक है। ये पंचपदरा झील याद रखिएगा बाड़मेर जिले में पड़ती है, बाड़मेर जिला जो है राजस्थान का, वहां पर पड़ती है पंचपदरा, ठीक है। तो इस प्रकार से देखते हैं हम लोग तो राजस्थान की कुछ प्रमुख झीलें हैं ये जो हम लोगों ने करी, राजस्थान की कुछ प्रमुख झीलें हैं, है ना। क्लियर है बात यहां पर? ठीक है, ये क्लियर है बात यहां तक समझ में आ रही है? अच्छा, अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे? अब देखो एमपी जैसी जगहों पे, एमपी हेडिंग डाल लो, एमपी, एमपी में हम लोग एक ही झील के बारे में बात कर रहे हैं, एमपी में हम लोग एक ही झील के बारे में बात कर रहे हैं, इसको नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं। एमपी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में झीलें तो बहुत सारी हैं, लेकिन एक बड़ी झील है जिसको बोलते हैं भोजताल।
ठीक है, भोजताल। ये भोज जो है ये कहां पर है? ये भोपाल, भोपाल में स्थित है, ये भोपाल में स्थित है। और याद रखिएगा ये जो है एक कृत्रिम झील है, ये एक जो है कृत्रिम झील है, ये एक आपका आर्टिफिशियल लेक है मध्य प्रदेश में भोज, ठीक है। ऐसे ही अगर हम लोग बात कर लें यहां पर, तो एक यहां पर महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में एक झील के बारे में प्रश्न आ जाता है और इस झील का नाम है महाराष्ट्र में, है ना। महाराष्ट्र में झीलें तो बहुत सारी हैं, लेकिन इस झील का नाम पेपर में आता है लोनार। कल हम लोगों ने करी थी लोनार झील, है ना। लोनार झील कैसी झील है? एक क्रेटर झील है। लोनार झील कैसी झील है? एक क्रेटर झील है। और ये कहां पड़ती है? बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में। बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट जो है, बुल्ढाना जिला है ना, वहां पर पड़ती है, ठीक है। ये बुल्ढाना जिला जो है वहां पर पड़ती है। कौन सी? लोनार के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। लोनार आपकी बहुत सारी यहां पर है, है ना। इसी प्रकार हम लोग यहां पर देखेंगे एक छोटी आपकी झील यहां पर नजर आती है हमें, है ना, इसको बोलते हैं कंवर झील। कंवर झील, ये कंवर झील जो है, ये कंवर झील ये पड़ती है बिहार में। कंवर झील पड़ती है कहां पर? बिहार में पड़ती है कंवर झील, है ना। तो लिख लिए बिहार में पड़ती है कंवर झील। एक मेघालय में, मेघालय पठार में पड़ती है, यहां पर मेघालय पठार में पड़ती है, उसको बोलते हैं उमियम, उमियम झील, है ना। लिख लो, मेघालय में पड़ती है, मेघालय में पड़ती है उमियम झील, है ना। ये वो झीलें हैं जहां से क्वेश्चन तुम्हारे बन जाते हैं, राइट, जहां पर आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। उमियम मेघालय में पड़ती है, ठीक है। इसी प्रकार आपका उड़ीसा में यहां पर एक झील पड़ती है जिसका नाम है क्या? चिलिका झील। कौन सी झील? चिलिका झील। तो यहां पर चिल्का झील है और यहां मणिपुर में एक झील पड़ती है जिसका नाम है लोकटक, ठीक है। मणिपुर में एक झील पड़ती है, उसका नाम है क्या? उसका नाम है लोकटक। तो आओ पहले हम लोग क्या करें, चिल्का झील और लोकटक के बारे में बात कर लेते हैं, जहां से क्वेश्चन तुम्हारा आता है, जहां से तुम्हारा क्वेश्चन आता है, तो इसको अलग से कर लेते हैं हम लोग। यहां पर अब हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में? लोकटक झील के बारे में। लोकटक झील, ठीक है, लोकटक झील। इस लोकटक झील को अगर मैं बताऊं तो ये लोकटक झील पड़ती कहां पर है? तो ये पड़ती है मणिपुर में। कहां पड़ती है? राज्य कौन सा है? मणिपुर राज्य है। और आपको मालूम है लोकटक झील के बारे में स्पेशलिटी, लोकटक झील के बारे में सबसे बड़ी स्पेशलिटी जो है वो ये है कि यहां पर तैरते हुए द्वीप मिलते हैं, यहां पर तैरते हुए हुए द्वीप मिलते हैं, छोटे छोटे तैरते हुए द्वीप। और इनको हम बोलते हैं क्या? इनको हम बोलते हैं फुमडिस। इन्हें हम क्या बोलते हैं? इन्हें हम बोलते हैं फुमडिस। याद रखिएगा, इन्हें हम क्या बोलते हैं? फुमडिस बोलते हैं। ये फुमडिस बेसिकली है क्या? तो आपके जो वनस्पति हो गए, सड़े गले वनस्पति, जीव जंतु आपके सड़े गले जो हो गए छोटे छोटे, है ना, और आपके नदियों से जो आए अवसाद हैं, वो आपस में मिलके छोटे छोटे क्या होते हैं, छोटे छोटे द्वीप बना लेते हैं, जिनकी आपकी डेंसिटी इतनी नहीं होती है कि वो डूब जाएं, लेकिन वहां पर लोग रह लेते हैं, इतनी डेंसिटी होती है, और ये तैरते रहते हैं, है ना, ये तैरते रहते हैं। तो लोकटक झील में आपको तैरते हुए धूप आपके द्वीप मिलेंगे, और इस द्वीप को हम क्या बोलते हैं? फुमडिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फुमडिस इसको बोलते हैं। अब यहां पर एक चीज और याद रखिएगा आप कि उत्तर पूर्व भारत की, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिख रहा हूं, उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व भारत की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी झील, सबसे बड़ी झील है, उत्तर पूर्व भारत की सबसे बड़ी झील है। और ये याद रखिएगा, ये एक मीठे पानी की झील है, ये मीठे पानी की झील है, ठीक है। ये कैसी झील है? ये मीठे पानी की झील है, है ना, ये मीठे पानी की झील है, याद रखिएगा। दूसरी चीज, यहां पर, यहां पर पड़ता है क्या? केबल, केबल लामजाओ, ठीक है, यहां पे क्या पड़ता है? केबल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। यहां पर पड़ता है केबल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, यहां पर पड़ता है केबल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, केबल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है। और ये नेशनल पार्क में क्या कहता है? ये तैरता हुआ, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कहलाता है, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान। और क्यों कहलाता है मैंने आपको बताया, यहां पर फुमडिस मिलते हैं। एक चीज याद रखिएगा यहां पर बड़ी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, कि यहां पर एंडेंजर्ड और एंडेमिक स्पीशीज मिलती है। यहां पर एक एंडेमिक मतलब होता है उसी क्षेत्र में मिलने वाली प्रजाति, है ना, एंडेमिक प्रजाति। तो एंडेमिक प्रजाति यहां पर एक मिलती है और इसका नाम क्या है? संगाई डियर। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर क्या मिल रहा है? यहां पर मिल रहे हैं आपको संगाई, संगाई हिरन मिलते हैं, ठीक है, जो कि यहीं पर मिलते हैं, संगाई हिरन यहां मिलते हैं, है ना। ये जो लोकटक झील है मणिपुर में पानी का मुख्य स्रोत है, ये पानी का मुख्य स्रोत है, आप याद रखिएगा मणिपुर में लोकटक झील। तो लोकटक झील की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, लोकटक झील की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। अब हम बात करते हैं अपने, आ जाते हैं यहां पर चिलिका पे, उड़ीसा पे आ जाते हैं हम लोग, और इसकी भी बड़ी इंपॉर्टेंस है और यहां से भी बहुत सारे प्रश्न आते हैं। चिलिका, चिलिका झील, ठीक है, ये याद रखिएगा भारत की, भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है। भारत की सबसे बड़ी क्या है? तटीय झील है। It is the it is the largest coastal lake of India. ठीक है, ये भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है। यहां पर आप याद रखिएगा, यहां पर जो जल मिलता है उसको हम बोलते हैं ब्रैकिश जल, है ना, इसको हम बोलते हैं ब्रैकिश जल। ये खारा तो होता है परंतु बहुत खारा नहीं होता है। ये खारा तो होता है परंतु इतना खारा नहीं होता है कि यहां पर आप कहें कि जैसे सांभर का पानी है वैसा उतना खारा आपको मिलेगा, लेकिन ये खारा होता है। इसलिए ये है, इसलिए है क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं चिलिका झील, चिलिका झील में दया नाम की एक रिवर होती है, दया रिवर, वो आके अपना यहां पर मुहाना बनाती है। ठीक है, यहां पर एक दया रिवर है, वो अपना मुहाना बनाती है। दया नदी जो है, दया नदी अपना जल गिराती है। ददी, दयानंद, दया नदी जो है, ठीक है, दया नदी, उसका मुहाना है, माउथ ऑफ दया रिवर है यहां पर। अब चिलिका के बारे में आपको मैं बता दूं, चिलिका के बारे में, ये एक लगून झील है, है ना, याद रखिएगा। ये कैसी झील है? ये लगून झील है। इनफैक्ट ऑब्वियस सी बात है, सबसे बड़ी लगून झील है। ये भारत की सबसे बड़ी लगून झील है। भारत की सबसे बड़ी लगून झील कौन सी है? चिलिका झील है, ये याद रखिएगा, चिलिका झील। ठीक है, अब इसके बाद एक चीज और बता दे रहा हूं मैं यहां पर चिलिका झील के बारे में। चिलिका झील के बारे में याद रखिएगा कि यहां पर इरावडी, यहां पर इरावडी डॉल्फिन पाई जाती है। यहां पर याद रखिएगा कि इरावदी डॉल्फिन यहां पर मिलती है। ठीक है, इरावदी डॉल्फिन पाई जाते हैं, पाए जाते हैं। ठीक है, ये इरावदी डॉल्फिन क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ठीक है, ये याद रखिएगा कि आपका गंभीर संकटग्रस्त प्रजाति है, गंभीर संकटग्रस्त प्रजाति है इरावदी डॉल्फिन। आपको मालूम है सिविल सर्विसेज में ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं, आपको सिविल सर्विसेज में इरावदी डॉल्फिन पूछ लेंगे और इससे संबंधित आपको पूछ लेंगे कि ये किस प्रकार की प्रजाति है, तो आप लिखिएगा ये गंभीर संकटग्रस्त है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, मतलब कि ये विलुप्त होने के कगार में भी है, आप ऐसे भी समझ सकते हैं, ये विलुप्त होने के कगार में भी है। ठीक है, इसके साथ साथ याद रखिएगा कि यहां पर, यहां पर नालाबाना बर्ड सेंचुरी है, बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। इसी चिलिका झील में आपकी क्या है, एक बर्ड सेंचुरी है, मतलब कि नालाबाना, नालाबाना पक्षी अभ्यारण्य है, आई होप मैं हट जाता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, ठीक है। नालाबाना पक्षी अभ्यारण्य है, मतलब कि दुनिया भर की, साइबेरिया से है ना, यहां पर रशिया का जो आपका यूरोपियन पोर्शन है वहां से, यूरोप की बहुत सारी यहां पर जो है पक्षी आते हैं, यहां पर बहुत सारे पक्षी आते हैं। और ये चिलिका जो है ना फोटोग्राफी हेड हब बन जाता है। कब बन जाता है ये फोटोग्राफी हब? ये बन जाता है दिसंबर के महीने में। दिसंबर के महीने में एनवायरमेंट इकोलॉजी जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहां पर कितनी पक्षियां आती हैं, कितने अलग अलग विचित्र पक्षी आती हैं, और लोग यहां पर जो है फोटो लेने आते हैं इसी चिलिका झील। आपको चिलिका झील के बारे में यह भी मालूम होगा कि 1981 में यह हमारा सबसे प्रथम रामसार भारत का, लिख लो ऐसे लिख लो, भारत का, भारत का सबसे प्रथम या भारत की सबसे प्रथम रामसार, रामसार आर्द्रभूमि, ठीक है। तो इंग्लिश में लिख लो कि it is the first, first Ramsar wetland of India, है ना। ये भारत की सबसे प्रथम, सबसे प्रथम आर्द्रभूमि है रामसार आर्द्रभूमि। सबसे पहले इसी को घोषित करा गया था। कब घोषित करा गया था? तो याद रखिएगा 1981 में, 1981 में इसको घोषित करा गया था, है ना। सबसे पहले रामसार आर्द्रभूमि घोषित करी गई थी। तो इससे बाहर क्या क्वेश्चन आएगा? इससे बाहर क्वेश्चन नहीं। Very good Saurabh Singh, very good, बहुत बढ़िया आपने आंसर दिया है 1981, एकदम सही, एकदम सही, इट इज करेक्ट। अब हम बात करेंगे किसके बारे में? अब हम बात करेंगे, यहां पर आप देख रहे हैं तो यहां पर बहुत सारी आपको झील नजर आ रही है, है ना, यहां पर बहुत सारी झील नजर आ रही है। और ये जो एरिया है, ये एरिया कहलाता है हैदराबाद का एरिया, है ना, ये एरिया कहलाता है आपका तेलंगाना का एरिया, ठीक है। तो ये जो देख रहे हैं हम लोग, यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं कि तेलंगाना, तेलंगाना की झीलें, ठीक है। यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, तेलंगाना की झीलों पर बात कर लेते हैं। अब यहां तेलंगाना की झीलों में अगर हम लोग देखेंगे तो अलग-अलग आपको यहां पर झील नजर आएगी। जैसे कि एक झील आपको इस नाम से नजर आएगी जिसका नाम है हिमायत सागर, हिमायत सागर, ठीक है। ये आपको जो है झील कहां दिख रही है? तो हैदराबाद में। ये आपको झील कहां मिलेगी? हैदराबाद में मिलेगी। ये झील जो है एक कृत्रिम झील है। ये झील जो है क्या है? एक कृत्रिम झील है, मतलब कि किसी नदी को रोका गया और उसके पानी को रोक के बनाया गया है, और उस नदी का नाम है मूसी नदी। मूसी नदी पर यह बनाया गया है, मूसी नदी पर यह बनाया गया है हिमायत सागर, है ना, जो हैदराबाद के एक्चुअली सातवें निजाम थे, ठीक है, सातवें, सातवें निजाम, सातवें निजाम के सबसे छोटे बेटे, सबसे छोटे बेटे हिमायत, सबसे छोटे बेटे हिमायत अली खान, है ना, हिमायत अली खान के नाम पे ये बना, ठीक है। सबसे छोटे बेटे हिमायत अली खान के नाम पे ये बना है, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा, हिमायत, है ना, हिमायत। इसके बाद हम लोग बात करेंगे तो एक और है हुसैन सागर। अच्छा, ये बना कब है, ये बना कब है, तो ये याद रखिएगा, ये बनाया गया है 1927 में, 1927 बनाया गया, ठीक है। अब एक और सेकंड है आपका हुसैन, हुसैन सागर, हुसैन सागर, ये भी हैदराबाद, ये भी हैदराबाद, है ना। और ये भी जो है हुसैन सागर भी जो है, ये भी कृत्रिम झील, ये भी आर्टिफिशियल लेक, और ये मूसी की, मूसी नदी की सहायक नदी है, मूसी की सहायक नदी है, उस पे बना हुआ है, मूसी की सहायक नदी उस पे बना हुआ है, ठीक है। और इसको बनाया था पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ में हुसैन वली शाह, हुसैन वली शाह ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है। ये हुसैन सागर है। इसी की तरीके से एक और आपका है क्या, उस्मान सागर है, एक और है आपका उस्मान सागर, ठीक है, हैदराबाद में ही है ये भी उस्मान सागर, ठीक है। ओस्मान सागर जो है ये भी हैदराबाद में है, ये भी हैदराबाद में है, ठीक है। और 1920 में, 1920 में मूसी नदी के ऊपर, मूसी नदी पर बांध बनाया गया, है ना, मूसी नदी पे बांध बनाया गया और वहां पर बन गया क्या आपका उस्मान सागर। आपको मालूम है यहां पर आपको एक महल भी मिलता है जिसको बोलते हैं सागर महल। यहां पर याद रखिएगा क्या होता है, यहां पर एक और महल भी आपको मिलता है जिसको हम बोलते हैं सागर महल, ठीक है। और ये सागर महल इसके बीचों बीच आपका बना हुआ है। सागर महल जो है उस्मान सागर के, उस्मान सागर के मध्य में निर्मित है, ठीक है। और पहले तो क्या होता था, ये पहले आपका एक, आप कह सकते हो वहां के लोगों का, जो वहां के उस समय शासक थे, राजा थे, निजाम थे, उनके लिए ये क्या था, आराम गृह था, है ना। लेकिन अब इसको गवर्नमेंट ने ले लिया है और ये अब जो है टूरिस्ट के लिए, पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। ये याद रखिएगा किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, पर्यटन के लिए अब ये यूज होता है। उस्मान सागर, कौन सा, उस्मान सागर। तो हम लोगों ने हुसैन सागर कर लिया, उस्मान सागर कर लिया, ठीक है, ये आपके सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से एक और हैदराबाद में है शरीम पेट, ठीक है, शरीम पेट, चौथा लिख लो शरीम पेट, शरीमपेट झील, ये भी मूसी नदी पे है। अब इसमें एक चीज लिख लो क्या, कि ये भी कृत्रिम है, लेकिन यहां एक इंपॉर्टेंट चीज लिख लो, कृत्रिम झील है और ये हैदराबाद और हैदराबाद की ट्विन सिस्टर जो है सिकंदराबाद, सिकंदराबाद के मध्य स्थित है, मतलब अलग अलग करता है ये, ये दोनों को अलग कर देता है। ये लिख लो, ये आपका क्या है, ये आपका तेलंगाना का, ये है तेलंगाना का, ठीक है। तेलंगाना के हमने सारे देख लिए, तेलंगाना के हमने सारे देख लिए। क्लियर है, समझ में आ गया है? तेलंगाना के हमने सारे देख लिए हैं, है ना, ये हमने सारे देख लिए हैं। अब हम लोग जो है, अब अगर हम लोग बात करें तो यहां पर है हमारा केरला, यहां पे है तमिलनाडु और फिर बचा है हमारा सिक्किम, है ना। तो क्लास आपकी आज लंबी हो गई है, हाँ कई लोग बोल रहे हैं लंबी हो गई, यस क्लास आपकी लंबी हो गई है। अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, अब हम लोग करने जा रहे हैं यहां पर, यहां पर हम लोग क्लास को रोकेंगे, लेकिन इसको एक चीज बता दूं यहां पर कि आपको हाईलाइट कर दूं कि इस तरफ से यहां से देखोगे तो शरीमपेट है, है ना, अगल बगल है, हैदराबाद में ही है। यहीं देखोगे तो हुसैन सागर है, यहीं पर हुसैन सागर है, ठीक है। यहीं पर देखोगे तो उस्मान सागर है, इधर उस्मान सागर है, और यहां पर नीचे देखोगे तो हिमायत सागर है, हिमायत सागर, ठीक है। तो हम लोग जो है यहीं पर खत्म करते हैं, और जो आपके दूसरे इंपॉर्टेंट राज्य हैं और वहां की जो lakes हैं उसको हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना, कल कंटिन्यू करेंगे। कल हालांकि हम लोग जलप्रपात भी करेंगे, लेकिन कल हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बने रहे आप लोग, एक लाइक करके जरूर जाइएगा, और अगर क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास के बाद कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। और ये सारी चीजें कंप्लीट करके मैं सोच रहा हूं एक जितना भी अभी तक पढ़ा है उसमें एक अच्छा सा टेस्ट ले लें हम लोग, है ना, इसमें दो दिन टेस्ट ले लें हम लोग, बढ़िया से प्रीलिम्स के क्वेश्चन कैसे आते हैं वो देख लें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, कल मिलते हैं इसी टाइम पे नए टॉपिक के साथ। Thank you, take care, bye bye.